लाख समझाने के बाद भी लड़कियां फेसबुक व अन्य सोशल साइट्स पर दोस्ती के झांसे में फंस रही है और कई बार तो वह परेशान होकर गलत कदम उठा लेती हैं। ऐसा ही एक मामला आज सामने आया है झांसी के सिपाही बाजार क्षेत्र की, जहां एक लड़की अपने फेसबुक दोस्त ने शादी का झांसा देकर न सिर्फ दुष्कर्म किया बल्कि दुष्कर्म का वीडियो बनाकर अपने भाई के साथ भी दुष्कर्म करवाया। देवरिया सदर कोतवाली में हनुमान मंदिर चौराहे के पास घर में घुसकर बदमाशों ने ताबड़तोड़ फायरिंग की। हालांकि हमले में किसी को नुकसान नहीं हुआ, लोग बाल बाल बच गए। हनुमान मंदिर चौराहे के दक्षिण अर्चिता ट्रेडिंग कंपनी के सामने दीपक गुप्ता नाम का लड़का काम करता था। रात में दीपक चौराहे पर दूध लेने के लिए निकला, तभी वहां पे मौजूद बदमाशों ने उसके साथ मारपीट की। हालांकि बदमाश अभी भी पुलिस की पकड़ से बाहर हैं। वाहन हटाने को लेकर दो पक्षों में हुआ पथराव। पथराव का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। मामूली विवाद को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हुआ था। पथराव में दो लोग घायल भी हुए थे। मौके पर पुलिस पहुंची और मामले की पड़ताल में जुट गई। शहर कोतवाली के केतीपुरा मोहल्ले की घटना। झांसी के थाना तोरी फतेहपुर क्षेत्र में चुनाव संपन्न होने के बाद भी लड़ाई का दौर जारी है, जहां एक महिला न्याय के लिए थाना के चक्कर लगा रही है, पर महिला को आज तक न्याय नहीं मिला। महिला के ने आरोप लगाया है कि दबंग किस्म के लोगों ने मुझे रोककर बुरी बुरी गालियां देने लगी। जब मैंने गालियां देने से मना किया तो उनके द्वारा मेरे साथ मारपीट करने लगा। लखीमपुर खीरी जनपद में कच्ची शराब के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान के तहत 24 घंटे के अंदर में 40 लोगों पर कार्रवाई की गई। खीरी पुलिस ताबड़तोड़ कार्रवाई कर रही है। जनपद में विभिन्न थाना क्षेत्रों में चलाए जा रहे अभियान के तहत लगातार खीरी पुलिस कार्रवाई जारी है। 25 अभियुक्तों को गिरफ्तार कर मौके से 25,000 लीटर नष्ट कर दिया गया। अवैध शराब के विरुद्ध लगातार अभियान चलाकर गिरफ्तारी कर रही पुलिस। प्रयागराज में पंचायती अखाड़ा निरंजन से निष्कासित किए जाने के बाद स्वामी आनंद गिरी और उनके ऊपर जो महंत नरेंद्र गिरी हैं वह तकरार बढ़ती जा रही है। निष्कासन के बाद एक वीडियो जारी करते हुए स्वामी आनंद गिरी ने अखाड़े की समाप्ति और संपत्ति को लेकर गंभीर आरोप लगाए हैं। उत्तर प्रदेश के बागपत जनपद में गन्ना पहले तोलने को लेकर गोलीबारी मामला सामने आया है, जहां पहले तौल कराने को लेकर फायरिंग हुई है। फायरिंग में एक युवक घायल हो गया, जिसका उपचार अस्पताल में चल रहा है। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और जो जांच में जुट गई। प्रतापगढ़ में भीषण सड़क हादसा, ट्रक और स्कॉर्पियो की टक्कर में हादसे में स्कॉर्पियो सवार पिता पुत्र समेत तीन लोगों की मौत, दो लोगों को की हालात अभी भी अस्पताल में गंभीर बताई जा रही है। स्कॉर्पियो कार सवार में पांच लोग युवक थे सवार, जिसमें कार चालक को झपकी आने के चलते हादसा होने की आशंका जताई जा रही है। लालगंज कोतवाली लीलापुर बाजार के पास हुआ यह घटना।
एक तरफ देश में ऑक्सीजन की किल्लत है तो दूसरी तरफ नेशनल हाईवे के चौड़ीकरण के लिए लाखों पेड़ों की आरी चलाई जा रही है। वो सभी ऐसे पेड़ हैं जो सैकड़ों साल पुराने हैं, पर कुछ पेड़ों के अस्तित्व अभी आरी चलाकर समाप्त कर चुका है। आपको बता दें कि उन्नाव में लालगंज रायबरेली तक एन एच इकतीस पर हाईवे का निर्माण और चौड़ीकरण होना है। स्थानीय लोग पेड़ काटे जाने से परेशान हैं। देश में कोरोना महामारी का कहर बना हुआ है। आज हम बात करेंगे पीलीभीत की शहर में शमशान घाट की जो तस्वीरें सामने आई हैं वो संक्रमण को और बढ़ावा दे रही है। शहर में शमशान घाट में कोरोना से मरने वालों के संक्रमितों की संख्या लगातार इजाफा हो रहा है। वही अंतिम संस्कार जो किया जा रहा है, मगर धरातल पर शमशान घाट संक्रमितों की जो पीपीई किट है उसे फेंके जा रहे हैं।